Hello friends, good evening, welcome back again to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, हमीरपुर चयन आयोग पेपर लीक मामले में एक लेटेस्ट ब्रेकिंग न्यूज़ निकल कर आई है। पेपर लीक मामले में सचिवालय क्लर्क भर्ती में तीन और अरेस्ट, पोस्ट कोड नौ सौ बासठ में विजिलेंस ने की कार्रवाई। तो पोस्ट कोड नौ सौ बासठ में तीन और लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तो चलिए डिटेल में इस खबर को हम देखते हैं कि क्या ये सारा मामला है। तो विजिलेंस ने सचिवालय क्लर्क भर्ती मामले में बड़ी कार्रवाई करते हुए बुधवार को तीन और आरोपियों को गिरफ्तार किया है। यानी कि तीन इसमें पहले गिरफ्तार कर लिए है, तीन और इसमें गिरफ्तार किए गए हैं। विजिलेंस ने सचिवालय क्लर्क भर्ती पोस्ट कोड नौ सौ बासठ के पेपर लीक मामले में आरोपी ट्रैफिक इंस्पेक्टर की पत्नी सहित तीन आरोपियों को गिरफ्तार किया है। इनमें दो आरोपियों को कांगड़ा और एक आरोपी को हमीरपुर से गिरफ्तार किया गया है। इससे पहले विजिलेंस ने आरोपी महिला कर्मी उमा आज़ाद और आयोग कार्यालय के सामने ढाबा चलाने वाले सोहन सिंह, गांव धुंधला, तहसील बंगाणा, जिला ऊना और निलंबित ट्रैफिक इंस्पेक्टर रवि कुमार निवासी, ठीक है, को गिरफ्तार किया था। विजिलेंस की जांच में यह खुलासा हुआ है कि ढाबा संचालक और निलंबित ट्रैफिक इंस्पेक्टर रवि कुमार के मोबाइल फ़ोन से जांच एजेंसी को इस परीक्षा के प्रश्न पत्र मिले हैं। अदालत में पेश करने पर आरोपी ढाबा संचालक सोहन सिंह को और निलंबित ट्रैफिक इंस्पेक्टर रवि कुमार को का दो दिन का पुलिस रिमांड और बढ़ा दिया गया है। अब इन दोनों आरोपियों को पंद्रह फरवरी को अदालत में पेश किया जाएगा। तो ये एक लेटेस्ट न्यूज़ निकल कर आई है कि सचिवालय क्लर्क यानी कि secretariat clerk पोस्ट को नौ सौ बासठ में जो एग्ज़ाम हुआ था उसमें अभी जो है तीन और लोगों को गिरफ्तार किया गया है। मोस्ट प्रोबेबली ये वही तीन लोग और हो सकते हैं जिन्होंने पेपर ख़रीदा हो, पेपर खरीद के इन्होंने भर्ती दी होगी, क्योंकि बाकी जो पहले तीन गिरफ्तार किए थे वो तो उमा आज़ाद और जो ऑलरेडी ट्रैफिक इंस्पेक्टर लगा था और ढाबा चालक, ये तीन गिरफ्तार किए थे, जबकि अब तीन और लोगों को गिरफ्तार किया गया है। तो कुल मिला के पोस्ट को नौ सौ बासठ में अब छः लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया है। तो ये आपके लिए लेटेस्ट न्यूज़ थी। ऐसे ही और न्यूज़ के लिए हमारे यूट्यूब चैनल के साथ बन रहे हैं। साथ ही आप सभी कैंडिडेट से रिक्वेस्ट है कि जो भी मेरी वीडियो देख रहे हैं वो पोस्ट कोड आठ सौ सत्रह या जो भी पेंडिंग रिजल्ट फंसे हुए हैं उसके रिगार्डिंग जो हमारे बेरोज़गार युवा शिमला में चौड़ा मैदान पे प्रदर्शन कर रहे हैं, अनशन पे बैठे हुए हैं, आप उनका सहयोग कीजिए, उनको ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें ताकि आप उनका रिज़ल्ट जल्दी से जल्दी निकल सके। आप उनका साथ दोगे तो कल को वो आपका साथ देंगे, ठीक है। तो मेरी मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि जि, जिस तरह हो सके आप उनको सपोर्ट कीजिए, चाहे आप शिमला जा कर के सपोर्ट करें, चाहे आप जा कर के फाइनेंशियली उनको सपोर्ट करें। कल चौदह फरवरी को फिर से कैबिनेट की मीटिंग है, तो अगर आप शिमला जा सकते हैं तो ज़्यादा से ज़्यादा संख्या में शिमला जाइए और अपना रोष प्रकट कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thanks for watching. जय हिंद, जय हिमाचल।